नमस्कार, the NH Zero में आप लोगों का बहुत बहुत स्वागत है। मैं हूं आपके साथ अभिषेक गुप्ता और आज एक झटका कह सकते हैं इसको सरकार की ओर से दिया गया है। इसकी उम्मीद भी थी कि चुनाव जब ख़त्म हो जाएंगे तो थोड़ा सा महंगाई का जो बोझ होगा वो अब लोगों के पास धीमे धीमे पास ऑन किया जाएगा, क्योंकि कच्चे तेल के दाम, डॉलर का महंगा होना और रुपयों का हमारा दबाव बनना, ये सारे फैक्टर्स जो थे वो डिटरमाइन कर रहे थे कि अब थोड़ी सी महंगाई जो होगी वो हो आम लोगों तक पहुंचेगी। पेट्रोल डीजल के दाम अभी भी स्थिर हैं, उसमें कोई ज़्यादा बढ़ोतरी नहीं की गई है, लेकिन एक जो कटौती की गई है वो है ईपीएफओ का ब्याज दर। जो अभी तक पीएफ का ब्याज दर आठ दशमलव पाँच फीसदी था वो अब आठ दशमलव एक फीसदी कर दिया गया है और ये 40 सालों में सबसे कम ब्याज दर होगी जो ई एफ ओ, जो ईपीएफओ हम लोग को देगा। अगर पिछले 40 सालों के आंकड़े की अगर हम लोग बात करें तो उसका भी आपको एक आइडिया दे देते हैं मोटा माटी। 1977 और 78 में सबसे कम ब्याज दर जो था वो हम लोग को दिया जाता था, वो था आठ फीसदी का। उसके बाद से जो भी ब्याज दर था वो उससे ज़्यादा ही रहा था, आठ दशमलव पच्चीस फीसदी या उससे ज़्यादा ही रहा था। अगर पिछले पाँच छः सालों की अगर हम लोग बात करें तो 2013-14 और 2014-15 में आठ दशमलव पचहत्तर फीसदी का ब्याज दर ईपीएफओ ने रखा था। उसके बाद 2015 और 16 में ब्याज दर आठ दशमलव आठ फीसदी रखा गया, यानी कि उससे पहले की तुलना में थोड़ा सा और ज़्यादा किया गया। लेकिन उसके बाद जो है, उसके बाद जो है ब्याज दर लगातार घटती गई। 2016-17 से 2018-19 तक आठ दशमलव पैंसठ फीसदी का ब्याज दर रखा गया था। पिछले दो साल की बात करें तो ये और घटा, आठ दशमलव पाँच फीसदी का ब्याज दर रख दिया गया और अब जो होगा वो होगा आठ दशमलव एक फीसदी। ये पीटीआई के हवाले से खबर है, बताया गया है कि ये जो दर रहेगी अब आठ दशमलव एक फीसदी रहेगी ब्याज दर। तो ये एक झटका है होली से जस्ट पहले जो सैलरीड अर्नर्स हैं उनको दिया गया है। आंकड़ों के हिसाब से अगर देखा जाए तो फिर छः करोड़ कर्मचारी इससे प्रभावित होंगे। ऑब्वियस बात है उनके लिए कोई बहुत ज़्यादा ये खुशी की बात नहीं होगी। एक चीज़ और बता दें कि 10 मार्च को आपका मतगणना हुआ, सरकारें तय हो गई। उसके बाद 11 मार्च को दो दिवसीय ईपीएफओ की बैठक की गई थी, जिसमें आज ये फैसला किया गया है और पीटीआई के हवाले से ये खबर आई है कि आठ दशमलव एक फीसदी ब्याज दर ईपीएफओ का अब रखा गया है। तो अब ये देखना पड़ेगा कि क्या ये महंगाई की शुरुआत है, क्योंकि उम्मीद लगाई जा रही थी लगातार कि अब जैसे चुनाव ख़त्म होंगे तो उसके बाद सीधा-सीधा महंगाई पर और लोगों की सैलरी पर असर देखने को मिल जाएगा। यूक्रेन और रूस का जो युद्ध हो रहा है उसकी वजह से देश विदेश की सारी कंपनियां प्रभावित हुई हैं और उसकी वजह से इसकी मार जो है वो सैलरी अर्नर्स को थोड़ी बहुत झेलनी थी। तो अभी इसकी शुरुआत हो गई और देखना पड़ेगा कि यहाँ से अब महंगाई किन किन जगहों से हम लोग को प्रभावित करती है। पेट्रोल डीजल के दाम अभी स्थिर हैं, देखना है कि क्या वो बढ़ते हैं कि नहीं बढ़ते हैं। तो फिंगर्स क्रॉस्ड हैं, अब देखते हैं कि क्या क्या चीज़ें होती हैं। उम्मीद तो यही है कि महंगाई का ज़्यादा बोझ आम जनता के ऊपर ना पड़े। बाकी इन सब चीज़ों पे हम लगातार नज़र बनाए हुए हैं और आपको भी थोड़ी सी अर्थ से रिलेटेड, जो आपके जमा पूंजी से रिलेटेड, जो आपकी बटुए से रिलेटेड जो भी बातें होंगी, हम लोग उसको भी रखते हैं। आप हम लोग को the NH Zero dot com पे देख सकते हैं। हमारा यूट्यूब चैनल और हमारा फेसबुक पे भी पेज है the NH Zero के नाम से, और वहाँ पर मेरा अभिषेक गुप्ता का एक शो भी आता है पैसा ही पैसा करके, जहाँ पर हम ऐसी ही जटिल बातों को थोड़ा सा डिकोड करके सरल भाषा में आपके सामने पेश करते हैं। तो आप उस पर जाइए, देखिए, और आपके पास अगर कोई सुझाव हो, कोई सवाल हो, हम लोग को ज़रूर बताइए। हम कोशिश करेंगे उन परेशानियों का समाधान करने की। अभी के लिए फ़िलहाल इतना ही। मैं अभिषेक गुप्ता आपसे विदा लेता हूँ। धन्यवाद।